मात्र इन चीज़ों को मिलाकर ही बालों में अगर आपने लगा लिया तो कुछ ही दिनों में बाल इतनी तेजी से बढ़ जाएंगे कि खुद ही कटवाने पड़ेंगे। ना विश्वास हो तो खुद ही देख लें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Roganusar में एक नए और इम्पोर्टेंट वीडियो के साथ है। दोस्तों, आजकल जिस तरह प्रदूषण, खराब जीवन शैली लोगों ने अपना ली है, उससे बाल बढ़ेंगे नहीं बल्कि असमय झड़ते हैं, सफ़ेद होने लगते हैं। बालों का बढ़ना कई बार धूल मिट्टी, गंदगी और प्रॉपर हेयर केयर ना करने से भी रुक जाता है। कई बार केमिकल युक्त शैम्पू का इस्तेमाल भी बालों को बेजान बना देते हैं, जिससे बाल टूटने लगते हैं। एक बार बाल टूटने लगे तो फिर उनका विकास भी नहीं हो पाता। महिलाओं में बालों का लंबा करने का बहुत ही चलन है। भारत ही नहीं, पूरे विश्व भर की महिलाएं बाल बढ़ाने के तरीके आजमाती रहती हैं। कुछ लड़कियां बाल बढ़ाने के घरेलू उपाय आजमाती हैं, लेकिन क्या आपको बालों को तेजी से लंबा करने का तरीका पता है? कुछ महिलाएं कहती हैं कि उनके पास बाल लंबा करने की अचूक विधि है। आपने कभी सोचा कौन सा तरीका है? जी हाँ दोस्तों, यह तरीका आपको हम आज जरूर बताएंगे, लेकिन इसे जानने के लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी, क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपसे कोई भी खास जानकारी छूटे और आपके लंबे बालों का सपना अधूरा रह जाए। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
दोस्तों, हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें, इससे हमारा मोटिवेशन अप होता है। साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबाने के साथ ही ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें, ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल पर मिल जाए। इसके लिए ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर सेलेक्ट करें।
नंबर एक, नारियल तेल। इस तरह से अगर आपने लगाया नारियल तेल केवल बालों में ही, तो आपके बाल बढ़ जाएंगे बहुत ही तेजी से। जी हाँ दोस्तों, नारियल तेल का उपयोग बालों से प्रोटीन लॉस की समस्या को कम कर सकता है। यह प्रोटीन से सॉफ्ट में गहराई तक जाकर बालों को स्वस्थ बना सकता है। साथ ही इसमें फैटी एसिड होता है जो बालों के लिए लाभकारी होता है। नारियल तेल में बालों को सुरक्षित रखने का भी गुण होता है। कई हेयर केयर प्रोडक्ट में भी नारियल तेल का उपयोग किया जाता है जो बालों के विकास में मददगार हो सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको चाहिए केवल नारियल का तेल, और इसे आपको ध्यान रखना है कि आपको नारियल तेल दिन के समय कभी भी नहीं लगाना है। आपको रात को सोने से पहले ही नारियल के तेल से आप बालों में लगाकर मालिश करें और सुबह अपने बालों को अच्छे से शैम्पू से धुल लें। नंबर दो, केला। केला खाते तो सभी हैं, लेकिन अगर इस तरह से बालों में लगा लिया तो हो जाएंगे बाल बिल्कुल लंबे, घने और काले।
दोस्तों, फलों में केला बालों के लिए हेल्दी होता है। इसे खाने से बालों की ग्रोथ जल्दी होती है। साथ ही इसे तैयार हेयर मास्क भी फायदेमंद हो सकता है। केले में विटामिन ए, विटामिन सी और विटामिन ई के अलावा कई मिनरल्स भी मौजूद होते हैं जो बालों को मॉइस्चराइज और मजबूती प्रदान करते हैं। केले का हेयर मास्क बनाने के लिए आपको एक केला ले लेना है और इसे मैश कर लें। अब उसमें दो चम्मच दही, दो चम्मच गुलाब जल मिलाएं। इसे बालों और स्कैल्प पर अच्छी तरह से लगाकर आधे घंटे के लिए छोड़ दें। फिर बालों को पानी से धो लें। ऐसा करने से आपके बाल लंबे और घने हो जाएंगे। नंबर तीन, लहसुन। दोस्तों, तड़का मारने के अलावा भी लहसुन अगर इस तरह से प्रयोग करेंगे तो पाएंगे लंबे काले घने बाल। जी हाँ दोस्तों, सेहत के लिए लहसुन के फायदे तो होते ही हैं, साथ ही बालों के लिए भी लहसुन फायदेमंद हो सकता है। लहसुन का जेल और बेटामेथासोन वैलेरेट का मिश्रण एलोपेशिया एरेटा के लिए थेरेपी की तरह काम करता है। इसके लिए आपको चाहिए लहसुन की एक या दो कलियां और इसे आप एक या दो चम्मच शहद के साथ मिलाकर पेस्ट बना लें। जी हाँ दोस्तों, और इसके बाद आप अपने स्कैल्प पर अच्छे से इसे लगा लें और लगभग आधे से एक घंटे के बाद बालों को शैम्पू कर लें। नंबर चार, चीनी। चाय बनाने के अलावा भी चीनी आपके बालों के लिए इतना फायदेमंद है। दोस्तों, हेयर एक्सपर्ट्स मानते हैं कि बालों को सॉफ्ट और चमकदार बनाने के लिए शैम्पू में शुगर अर्थात चीनी मिलाना चाहिए। अगर आप शैम्पू में चीनी मिलाकर बालों में लगाते हैं तो सर की सफाई ठीक से होती है। डेली शैम्पू में शुगर मिलाकर लगाने से बालों के पास की मृत त्वचा यानी रूसी खत्म हो जाती है, निकल जाती है और इसे नहाने से पहले ही आप अपने बालों में लगा सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे हाथ को हल्के हाथ से ही बालों की जड़ों पर रगड़ें। नंबर पाँच, जी हाँ दोस्तों, बालों को प्राकृतिक तरीके से कलर करना हो या कंडीशनर करना हो, मेहंदी सस्ता और असरदार घरेलू तरीका है। इसके अलावा मेहंदी बालों के विकास में भी सहायक हो सकती है। एक रिसर्च के अनुसार ये बालों के लिए काफ़ी लाभकारी होता है। इसके लिए आपको चाहिए एक कप मेहंदी पाउडर और दही। मेहंदी पाउडर को दही में मिलाकर पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को बालों में लगाकर कुछ देर के लिए छोड़ दें। फिर पेस्ट को सूखने के बाद आप शैम्पू कर लें। ऐसे करने से आपके बाल लंबे और घने हो जाएंगे। और अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन जरूर पढ़ें।